आप धरना देते रहो, पीटी उषा जी कहती रहेंगी कि देश की साख खराब हो रही है। धरना पहली बार हो रहा है क्या? ये पहले भी हुए, 2008 में भी हुए, अब भी हो रहे हैं। बेसिक्स खराब है हमारे जी, कुछ नहीं सुधरेगा ऐसे। अरे बेसिक्स तो शायद हमारे बागेश्वर धाम वाले महाराज जी के भी खराब लग रहे हैं मुझे तो इस दिन। जिस मीडिया ने महाराज जी को उठाया उसी मीडिया को दो कौड़ी का बता दिया,
लोगों को लगता होगा कि हम इसलिए विवादित बात बोल देते हैं कि टीवी में बने, दो कौड़ी की टीवी में बने रहने के लिए कभी भी हम करोड़ों का अध्यात्म नहीं लुटाते हैं।
टीवी की औकात बता दी। कोई विरोध कर सकता है? टीवी वाले सब नतमस्तक हैं उनके सामने, उन्होंने ही तो आसमान पे चढ़ाया था महाराज जी को। फिर श्वेता जी रिपोर्टिंग कर रही थी तो पीछे से आवाज आती है, गोदी मीडिया, गोदी media, go back, go back. जब ये प्रोटेस्ट को कवर कर रही थी तो पब्लिक ने औकात दिखा दी। सोशल मीडिया पे ऐसा माहौल बना हुआ है। खैर, हमारे बेसिक्स सही है तो इस विषय पे बात कर लेते हैं शुरू से, और लास्ट में सोल्यूशन भी दूंगा कि जो wrestlers protest कर रहे हैं आखिर क्यों कर रहे हैं तो आपको पता है, लेकिन थोड़ा टाइमलाइन मैं आपको बता देता हूं, लेकिन सोल्यूशन पे ध्यान दीजिएगा। इस पूरे मामले की शुरुआत 18 जनवरी 2023 को होती है, जब देश के प्रमुख पहलवान Vinesh Phogat, Sakshi Malik और Bajrang Punia ने दिल्ली के जंतर मंतर पहुंच करके wrestling फेडरेशन के जो अध्यक्ष हैं Brijbhushan Sharan Singh पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। ये कोई खिलाड़ी नहीं, ये एक राजनेता है, इस बात का ध्यान रखना। क्यों बोला आगे याद रहेगा, बताऊंगा क्यों। बुनियादी सुविधाओं में, अच्छा आरोप ये क्या था? आरोप ये था कि देखो बुनियादी सुविधाओं में कमी करते हैं, पैसा खा जाते हैं, खिलाड़ियों को कुछ देते ही नहीं, फेडरेशन के बीच अस्पष्ट संवाद होते हैं, बुरा बर्ताव किया जाता है, और बृजभूषण जो शरण हैं और उनका मनमाना जो एक रवैया है वो हमेशा से रहता है। ऐसे कई आरोप खिलाड़ियों की तरफ से कुश्ती के महासंघ और बृजभूषण पर लगाए गए हैं। लेकिन सबसे गंभीर जो आरोप है वो सेक्सुअल असॉल्ट का है, यौन शोषण से जुड़ा हुआ है। विनेश फोगाट ने रोते हुए पूरी मीडिया के सामने, सारी मीडिया के सामने बृजभूषण सिंह और कोच नेशनल कैंप में महिला wrestlers का उत्पीड़न करते हैं, यह बात कह दी थी। खिलाड़ियों के धरने के बीच खेल मंत्रालय ने कुश्ती संघ से तो 72 घंटे में आरोपों का जवाब देने के लिए नोटिस भेज दिया। 21 जनवरी को भारतीय कुश्ती महासंघ ने अपनी जवाबी चिट्ठी में पहलवानों के आरोपों को बेबुनियाद बता दिया, खारिज कर दिया और यह कहा कि उनके पास यौन उत्पीड़न का एक भी आरोप नहीं है और ना ही इस पर कोई शिकायत उनको पहले से मिली है। और खिलाड़ियों के गंभीर आरोपों को देखते हुए ना केंद्र खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने तब पहलवानों के साथ मुलाकात की और 23 जनवरी के आरोपों की जांच के लिए 5 सदस्यीय निरीक्षण समिति बना दी। बोले कमेटी है, अभी जांच करेगी।
अब जो कमेटी है ना, उसको 4 हफ्तों के अंदर जांच पूरी करने को आदेश दे दिया गया। फिर इसकी समय सीमा को 2 और हफ्तों तक बढ़ा दिया गया। अब इतना सब कुछ करने के बाद भी खिलाड़ी कहते हैं कि हमें बिल्कुल भरोसा नहीं है। समिति बन गई, 3 महीने हो गए, लेकिन समिति का क्या जांच की, कितनी जांच की और जांच में क्या कंक्लूजन निकला, निष्कर्ष निकला, ये अभी तक सामने नहीं आया है। ये खिलाड़ी बैठ करके कह रहे हैं। खिलाड़ियों के सुप्रीम कोर्ट जाने के बाद दिल्ली ने इस मामले में बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ 2 FIR दर्ज कर ली। अभी तो पुलिस भी टाटा बाय बाय कर रही थी, रफा दफा कर रही थी, बिजली काट दी, पानी नहीं दिया, भागे तो सही, पूरा माहौल बना दिया। लेकिन अब खिलाड़ी इस बात पर अड़ गए हैं, जब तक बृजभूषण इस्तीफा नहीं दे देते हैं, उनकी गिरफ्तारी नहीं हो जाती है, तब तक धरना जारी रहेगा। अब ऐसे में आप सोच रहे होंगे कि अब तो इस्तीफा दे दिया होगा इन्होंने या देने वाले होंगे, मतलब ही नहीं है। बृजभूषण शरण सिंह का कहना है कि वो किसी भी जांच के लिए तैयार हैं, लेकिन इस्तीफा का मतलब नहीं है जी यहां पर कोई इस्तीफा बिल्कुल नहीं दूंगा मैं, साफ कह दिया है। पॉलिटिशियन पहुंच रहे हैं, इनका उत्साह बढ़ा रहे हैं, ये मतलब पॉलिटिकल भी होता जा रहा है। अब मेरी एक ओपिनियन समझ लीजिए भाई साहब, जंतर मंतर पर पहलवान धरना दे रहे हैं, सिस्टम को चैलेंज कर रहे हैं और 7 दिन से ज्यादा भी हो गया, इस धरने के लगातार कवरेज भी हो गई। इसको देखने के बाद मुझे क्या लगता है, उनकी इस अपील के बावजूद ना इक्का दुक्का ही जो एथलीट हैं, एक्टिव एथलीट हैं, उन्होंने समर्थन दिया होगा, बाकी सभी जो रिटायर्ड स्पोर्ट्समैन हैं उन्होंने समर्थन दिया है। पहलवान जो धरने पे बैठे हैं वो भी गिनती के ज्यादा नहीं है, 6, 7, 8, 9, 10, 12 के आसपास ही हैं। ऐसे मुझे लगता नहीं कि कोई कह दे कि आंदोलन खड़ा हो जाएगा, खेल व्यवस्था को बदल देगा, बकवास बातें हैं। आंदोलन देश की खेल व्यवस्था को बदलने का मादा रखता है, ऐसा मत सोचिएगा। साथ ही अभी इस मामले में बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ आरोप सिद्ध भी नहीं हुए हैं, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। अच्छा भाई, इतने कॉन्फिडेंस से मैं क्यों कह रहा हूं कि इससे कुछ होगा नहीं? ये प्रोटेस्ट कोई पहला और अनोखा प्रोटेस्ट नहीं है, पहले भी हुए हैं, इसका नतीजा कुछ निकला ही नहीं। पहले भी 2008 से देख लो, पूरा टाइमलाइन है, लेकिन एक मैं आपको 2008 का वाकया बताता हूं कि हॉकी खिलाड़ियों ने तत्कालीन केंद्रीय खेल मंत्री जो गिल साहब है ना, उनके खिलाफ दिल्ली के कैनॉट प्लेस पर धरना प्रदर्शन किया था। डालना एक बार गूगल पे, आपको पता चल जाएगा। खिलाड़ियों ने खेल मंत्री पर मिसमैनेजमेंट का, कुप्रबंधन का और खेल की अपेक्षा करने का आरोप भी लगाया था। खिलाड़ी गिल के विरोध में प्रशासन की बदलाव की मांग को लेकर के भूख हड़ताल पे चले गए थे, चक्के जाम कर दिए थे, पूरा का पूरा मीडिया का कवरेज इनको मिला था। लेकिन और काले बैंड लगा करके ना खेल के जो पत्रकार भी थे उन्होंने भी हिस्सा लिया था। सॉल्यूशन क्या निकला?
एक और धरना। भाई सोल्यूशन समझ लो, थोड़ा सा बेसिक्स ठीक करो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। बात बात में हम अपनी तुलना ना किसी से भी करना शुरू कर देते हैं। चलो चीन से कर देते हैं, इस बार चीन से तुलना करने लगते हैं। जब पूरे इंटरनेशनल खेलों में ना मेडल जीतने के मामले में चीन हमसे कितना आगे है, बहुत आगे है। अमेरिका जिसकी आबादी भारत के मुकाबले सिर्फ 5वां हिस्सा है, और मेडल जीतने में भारत से बहुत आगे। कारण बिल्कुल साफ है, दूसरे देश में खिलाड़ियों के खान पान पर ध्यान दिया जाता है, उनकी ट्रेनिंग पर दिल खोल करके खर्चा किया जाता है। वहीं भारत में क्या होता है जी, जस्ट अपोजिट, जस्ट उल्टा, जस्ट रिवर्स होता है। अरबों खरबों रुपए खेल के नाम पर तो वहां बांट दिए जाते हैं कि हाँ खर्च करना है आपको, उसका बहुत मामूली सा हिस्सा है ना वो खिलाड़ियों के हिस्से ही आता है, उन पर खर्च होता है। ये पैसा कहां जाता होगा आप सोच रहे होंगे। ये पैसा या तो करप्शन की बलि चढ़ जाता है या फिर खेल संघों के जो नियंत्रक बने हुए राजनेताओं और दूसरे सदस्यों के 5 स्टार ऐशो आराम पर उड़ाया जाता है, लगातार उड़ाया जाता है, चुनावों में काम किया जाता है। पाठकों आपको याद तो होगा ना कि कुछ दिन पहले समाचार आया था कि राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों को दिल्ली नगर निगम के वॉशरूम में, शौचालय में खाना परोसा जा रहा है। और स्थिति आपको याद है, सच्चाई है भारत की है। मेडल आता तो आंखों बैठा तो लेते हैं और 2 दिन बाद आंखों से ओझल भी कर देते हैं। एक मेडल मिल जाए तो सौभाग्य समझते हैं हम लोग, तो ये तो बुद्धि है हम सब में। जब भी कभी कभी जब भी किसी भी खेल महासंघ में कोई विवाद उठता है तो उसके पीछे ज्यादा मामलों के दोषी जो है ना वो गैर खिलाड़ी वर्ग से आए हुए व्यक्ति ही होते हैं। खेल और खिलाड़ियों के प्रति असंवेदनशील व्यक्ति अक्सर ऐसी गलती कर बैठते हैं। उनको पता ही नहीं है कि खेल में क्या है, कैसे, क्या ट्रेनिंग की आवश्यकता है, क्या खान पान चाहिए, जिसका खामियाजा उस खेल, उससे जुड़े हुए खिलाड़ी, उनको उठाना पड़ता है। यदि ऐसे खेल महासंघों के महत्वपूर्ण पदों पर राजनेताओं को साइडलाइन कम से कम कर दिया जाए और गैर खिलाड़ी वर्ग के व्यक्ति को बैठाया जाए तो उसकी संवेदनाएं खेल और खिलाड़ियों के प्रति बिल्कुल नहीं रहेंगी। उस पद पर होने वाली कमाई, उस पद से मिलने वाली शोहरत के प्रति उसकी वफादारी ज्यादा रहेगी। ऐसा दोहरा चरित्र निभाने वाले व्यक्ति जब बेनकाब होते हैं तो ना सिर्फ खेल की बदनामी होती है दोस्त, बल्कि देश का भी तो नाम खराब होता है। पीटी उषा जी, बताइए मैं गलत कह रहा हूं तो? आपको सिर्फ एक मांग रखनी चाहिए। क्या मांग होनी चाहिए? खेल महासंघ के अध्यक्ष पद से नेता जो है बिल्कुल हटने चाहिए, नेता हटने चाहिए और खिलाड़ियों को बैठाया जाना चाहिए, क्योंकि उनको पता है, उन्होंने खेला है, उनको पता है कि आगे क्या प्रॉब्लम्स हैं, किस तरह से चीजों को ठीक किया जा सकता है। एक राजनेता को क्या पता।
क्या पता। इसीलिए नेताओं का त्याग कम से कम इस पोस्ट पर तो कर देना चाहिए, खिलाड़ी को बैठाना चाहिए। ये तो मुझे लगता है यही बेसिक्स है, बस यही ठीक हो जाए प्रदर्शन होने की नौबत तक नहीं आएगी। अगर मेरी बात से बिल्कुल सहमत हैं तो इस वीडियो को 3 व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार, बेसिक्स क्लियर।